मॉर्णिंग स्टूडन्ट आज यसी दस्मीज माद्धी कहाणी बाकी सब सुक्सांध है जो कि श्री मोन पंडारी दी बेहतरी रचना है ते पंजाबी दी पाठ पुस्तक कावकता स्वेधना वेच दर्च है इस कहाणी दे मुखपातर मोहन सिंग हारकौर सहाइक पातर जाग पुत्तर दा नाम जागरफाजी है नू दाना करतारो ते उस दी ती दा नाम दीपो है इस कहाणी नू पढ़न तो पहले इस दे विशे बारे थोड़ा वेख लेए इस कहाणी विच कहाणीकार ने उन्नीस सु संताली तो पहला दे पंजाब दा जिकर कीता है जोदो कि लोग उसको जाके चिठियां लिखोंदे सान इस तो इलावा कहाणी का ले पंजाब दे अन गौले ते पच्छडे वरक दे लोग का नू अपनिया कहाणियां विच पेश कीता है ते हर एक दे हर कौर दे पातर दे रही मुनुक नू हमेशा चड़दी गला विच रहन दा सं जूथियां चिठीयां दार्थ है पत्तर अगला शबद आ रहे हैं जवाब दा अर्थ है उत्तर उस तो अग्ये आ रहे है ओक्खे जे अक्खे जे वाकंश है जिनुन इसी अंगरेजी दे विच फ्रेस भी गंदे हां ये दा अर्थ थुंदा है गुश्य विचाय होई अग अगला शब्द आ रहे है अक गया एवी फ्रेज है वाकंश अक गया द अर्थ तांगा आ गया सफया सफया द अर्थ पन्या अगला शब्द बेटा आ रहे है दोहे कवीता द इक रूप टिच्चरा मुख्हौल अगला शब्द आ रहे है अक्खा मीच के एवी वाकंश है अक्खा मीच के दार थुन्द है अक्खा बंद करके अगली लाइन बेटा तुसी पूरी दी पूरी एज इट इजी अंडरलाइन करनी है चिठी लिख दी हां खून नाग स्याही ना समझना मर गई हां तेरी याद विच जिऊंदी ना समझना ए लाइन इसकर के ऐसी अंडरलाइन करनी है क्योंकि एदिना रेलेटिड एक्स्ट्रेक्ट दे विच इसनू ऐसी एज इटी जी लिखना है अगला शबद बेटे आ रहे है उडीकना उडीकना दा अर्थ हुंदा इंतजार करना अगला शबद समाधी समाधी इकागरता जा लीनता अगली लाइन फेर आज़े टीजी उसी अंडरलाइन करोगे इना परदेसिया तेना करना इतबार लोको ए रसीदा सब बना दिनते अगला शबद जिड़ा आ रहे है बेटा बैंत बैंत दा अर्थ हुंदा है छंद नेक्स्ट अगला शबद तोटकिया तोटकिया दा अर्थ कहावता नेक्स्ट कडने कडने दा अर्थ बनोने अगला शबद आर्या मिटा राम सत राम सत तोटकिया या इस दा अर्थ है नमस्ते कहनी या सत्शिय काल कहनी ये फते बलोनी प्रेशान प्रेशान दा अर्थ दुखी आखर आखर दा अर्थ हुंदा है अंत अगली लाइन है रोने रुंदिया, रोने रुंदिया मीन्स के अपना दुख तकलीफ जाहिर कर दिया, कुपत्ती, कुपत्ती दार्थ लडाकी, हाथ तंग, हाथ तंग वी बेटा एक फ्रेज है, वाकांश है, आर्थिक तंगी होना मोहन सिंग, पिंड विच इक को एक पड़ेया लिखेया होन कर, कि वो सारे पिंड दिया चिठिया लिखदा आ रहा सी उन कहाणी वेजे में दस है कि मोहन सिंग इस कहाणी दा मुख पातर है, सिरफ ओ ही एक बच्चा सी, जो पड़ेया लिखेया सी पड़ेया लिखेया भी कोई इन्ना नी सी, सिरफ ओ दस्वी जमाता की पड़ेया सी जदो किसे नू चिठी लिखन तो जवाब दे दिन्दा, ता लोग उस नल ओखे हो जान दे ते लोग उसको लो चिठी लिखन दे सान, ते केई बारो लोग का नू चिठी लिखन तो जवाब भी दे दन्दा सी, पाप के इनकार कर दन्दा सी वह अपड़ी जबानी दास्ता है कि मैं पूरे पांजवरे चिठी लिख दा रहा सा, कि उन्हें लगातार पांजवरे लोग का निया चिठी लिखियां, पांजवी तो लेके दस्वी तक चिठियां लिख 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 के मैं अक गया सा, उन्हों चिठियां पांच साल लगा था, जदो पांच मेरे उन्हों चिठियां लिख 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 चिठीन विच व s दोहे टिछलावान लिक्षा गटी हवानी नीख गढ़ाई गाला कि उन्होंपा है ज़ाकिक उन्होंपाला पटा की सिचलावाला कोई खर्तु है पर उच्छाती ते हाथ रख के अख्छा मीच के कहन दिया लिख चिठी लिख दिया है कुण ना स्याही ना समझना मर गई है तेरी याद विच जिऊंदी ना समझना उन्हों चिठी देविच एहो जिया गल्ला एक दूसरे बच्चे को लो लिखवान दिया सान जो के नुन ल लिखवानिया नहीं सान चाहिदिया पर उच्छा मीच के एहो जिया सत्रा उसनु चिठी विच लिखन नु कहन दिया सान जिसनु सुन के उसनु आप वी की वर्शर मा आ जान दी सी मैंनु कई-कई मिंट उडीकना पेंतास कि उस माध्दी चो निकलन ते अगली गाल के चिठी विच अगला विशा की लिखना है वे निया समाध्दी विच लीन हो जान दी है सान के कई-कई मिंट मोहन जो कहानी दा मुख पातर है उसनु डीकना पेंदा सी क्यों की लिखे अग्यों लिखवान दी है इना पर देसिया ते इना करना इतबार लोको ए रसीदा सा आप बनालन दे अगली ए सतर लिखवाई जान दी सी कोई केंदी यू लिख दे वे वह सानु चिठी पादे वे कि ओ इस मी ने दे अंदर-अंदर मेनू लैन आऊगा पावे ना ही आवे पर एस तरह चिठी ज़रूर लिख दे वे और एथो तक कि कुडिया ए वी केंदी आस जिए दे निया के शायद ओ चिठी पढ़ दे हैं वो दा पती उसनों वापस लेन आएगा इस तरह दिया चिठी लिख लेके मैं ठाख चुका सा है एहो जिए चिठी दे विच गल्ना लिख लेके वो पूरी तरह अक चुका सी वारशा दी बैंत उन वारशा एक किस्सा काम ह जेनने राशे दा किस्सा लेखिया है जो की बड़ा परसिद्ह कवी होया है किस्सा काम स लेके कबीर दे दोहे तक मैंने तक अपनिया चिठी ऑफ पतानि की क्यों लिख本दिया ऐस च्थ cloudyya है मतलब कि हमगे सब्दलक ह Всक्ता उन कि कुछ लिख्वाँ इंग्तिया अंति को Een की Bartw केसी किंवेटयल लिख्वाईए चठी दो आप पर लिख्थे जडी गालते नू चंकी resentment कि जेड़ी गालते नुच अंगी लाग दी है उ तो आप पे लिख दे विच साधी राम सत जरूर लिख दी पर ए जरूर लिख दी कि ऐसी थे बिल्कुल ठीक ठाखा अते नमस्ते आद लिख देनी मैं परशान हो जान्दा इस तरह कहानी का इह हो जिए गलना लिख लेकर नुक पता है लगदा क्यों अपने जरूर आपक चिठी दी डिख दे की ये लिखे थे की नो लिखे बुडियां, अपने रोलोणे रू दिय। लिखें, बुजरोग ओरता जरियां पर वाली जरियां लाइना तान नुदाससेतियां सरे जवान पूडियां लिखवां लिखवां दिया सो जन पति यहां था फौज भीच हूं दो सब्साइबिंगां गुपंद आ बजर्ग गोर्ता दे वख्रे रोणे हंका आँ केलों पथ treating सिंडयीन्तिति और कि युध है वंच उन्थानीतृ मत्तंग्स्पव fist द DRS M अगला पेज विटा अधा होते वर्ड मेनिंग्स लिखनें अगला फेज देवे अगला फेज देवेश गला वर्ड आ रहे है बूहा बूहा मल्ली यह ताड़ा वाकन्ष है यह अर्थादंदः धर्वाचा मलणा राजी तंद्रुस्ती, लोद्दे अर्थ हुन्दै टीके, छान दित्ता ए तड़ा वाकन्ष है, इन्नु केंदेने पंजाबीच पोन दित्ता ए रार्थ, पोन दित्ता, अगला वर्ड कंगाल, कंगाल तो पावे गरीपी, अगला पेज आ रहे है, अगले पैरे देविचार है राजी, राजी ता मतलब हुन्दै तंद्रुस्त, सोनियां सोनियां, वधियां वधियां, नेक्स्ट, गौतम बुध, महातमा बुध, फिलास्फी ता अर्थ हुन्दै दर्शन शाश्तर, अगला शबद आ रहे है, दिमाग तो पाव है बुद्धी पाज जावाँ पाज जावाँ भी थाड़ा फ्रेज है वाकंश है पाज जावाँ दा अर्थ दोड जावाँ नेक्स्ट अगे पूरे द पुत्र मेंगा टे मेलो दी ती शर्वती यह तुसी एज टीज है अंडर लाइं करने लाईं क्योंकि एप बच्ची न आने यह बच्ची कहों कोशिष कोशिष तो पाव है यतन्एक्स्ट कबील दारी कबील दारी आर परवार पढ़ दे, सौँ पढ़ दे, मीन्स लको रखना, अगला शब्द तेथों, तेथों मीन्स तेरे कोड़ों, same as it is, लाइना फेर अंडरलाइन करनी हैने, कि अपने तिया पुत्ता, वांग तेरे नाल, गालकार लन्दे हां, दिल फोल लन्दे हां, तेरे कोल होर साला की है थे बस, अपना दिल होला हो जानता है, जरा, उन दिल होला होना, अर्थ हुंद है, अपने मांदा गुवार, कटना, अपने दिल दे दुख नू जाहिर करना, जरा मीन्स, थोड़ा जया, अगला शबद बिटा, आरे तड़ा लाड, लाडदार थुमद है, प्यार, नेक्स्ट, अगली लाइन तुसी, as it is, फिर अड़ा लाइन करोगे, क्योंकि ये भी, as it is, ये एक्स्ट्रेक्ट जानी है, मैं उना देख का रांदी, हर गल, हर कटना थोड़ ते लोड़ तो, जानूसा, नेक्स्ट शबद आरे बिटा, नीमी पालन्दा, वाकंश, नीमी पाना दा रुथुमदा है, सिर चुकालन, शरम, चिजक, अगला दो लब्स, दो लब्स दा रुथुमदा, दो अखर, हाँची हून ऐसी, इसे पन्ने दी रीडिंग कर आँ, उना नूख खाई जारहाई सी, मिहीने जुदो तरीका पेंदियां सान, किसे दी ती नूव्लम्ह बीमारी सी, उनजे में बजरुग औरतां सी पाढ़ चुके हैं, कि बजरुग औरतां दे वखरे रोने हुने सान, किसे दी नूख पती हुन दी सी, किसे दी दुख हु का सी ते उस मकदमे करके मिहीने दे विच्छोना दियां दो दो तरीका बन दियां सान किसे दिती लम्मी बिमारी सी किसे दिती इन्हों लम्मी बिमारी ने आके रहा सी सौरे उसनों ले जान दे नहीं सान वो पेक्के दा बुहां मल्ली बढ़ती सी उन्हों लम्मी बिमारी होन करके स्वारे कारू सुं पेक ही उन्हों छड्ड़िया अआ सी क्योंके सोच दे सां की जो दोन दीन धीरी ठी ठीक होएगी फेर यही इन्हों सॉरे लेके जानघे। इसकरके मपे भी बीचरे दुखी सान, ओना मर दी सी, पाप किव're लटकी हो इसी, ना ओ ठीक होई इसी, ते ना ही ओ मर रही सी, डाक्टर ने नित नमे लोदे लाला के, ऊठी दा स्रीर शान देता सी, ढाक्टर की का रहे साना, रोज उसमू टीके लग दे है ती के अनने लग चुक्के सां कि उदा सुरीर पूरा जिता गया सी पाप के विन्या गया सी डाक्टर दा कारपा रहे सी तो दिन बद दिन कंगाल हो रहे सां इस तरह वाचारे ग्रीव लोग चड़े सां और डाक्टर नूँ पैसे दे दे के अपनी प्रीदा इलाचप जानदा साँ ओ मोहन सिंग जड़ा सी ओ अजहे दुख लिख लिखके औना दुखी हो जानदा सी की सारा सारा दिन ओ सोच जड़ा ज़नदा कि लोग घड़ी राजी खुशी होनगे कि कदो ये लोग चड़े खुशोंगे खुशियां मनाणगे ते मित्थो सोनीयां सोनीयां गल्ला लेखोनगे पापके उसको लेखो जियां चिठीयां लेखोनगे जो खुशी नाल परियां होन ओ गल्ला जड़ियां मैंनो दुखी ना करन क्योंकि असल विच्च मोहन सिंग जहियां गल्ला करकर को दे मानते ना असर होंदा सी कि वो चारा आप ही दुखी हो जानदा सी मैंनो खुश रखन सदा खुश सोच दा सोच दा मैं गौतम गुद्धी फिलास्वीच जा वर्दा इस तरह मोहन सिंग जड़ा सी गौतम गुद्ध पाव के महात्मा बुद्धी दार्शनिकता मतलब फिलास्वी दे विच जा पन्दा क्योंकि महात्मा बुद्ध ये सोच दी कि दुनिया जड़ा दुखान दा कर है ओदय बचन मेरे दिमाग विच गुंधा रहन्दा जो तो फिलास्वी जा वड़ा ते उनु थोड़ा जे मननु होसला हुन्दा कि दुनिया दुखान दा कर है ते इस दुनिया दे विच रह कि उसनु ये दुखान सहार नहीं पहना है मेरा जी करदा मैं पिंडो पाज जावाँ पर केई वार इनना प्रिशान हुन्दा सी कि उता दिल करदा सी उक पिंडो दूर किते चला जाए जित्थे कोई मननु जानदा ना हुवे उत्थे ना में तो कोई चिठी लिखवाएगा ते ना ही मैं दुखी हुआगा इत्थों तक बिचारा दुखी हो जानदा सी के पिंड छड़न नू त्यार हो जानदा सी एहो जी जगाते जाना चौनदा सी जित्थे उसनों ना कोई जानदा हुवे ते ना ही उसको लोग कोई चिठी लिखवाए फिर केई वारो जहे बच्चेयां दा नालन दा जो कि उन पुतमेगा मेलो दी ती शर्बती ते नाईयां दा कोटा ए सारे जने हुन पंजमी विच होगे सान पंजमी जमात पढ़ लाग पे सान क्यूंकि कहानीकार ने भी ते पंजमी तो लेके दसमी तक लगा तार पांच वरे लोग का दिया चिठी लिखियां सान ते हुन इना लिखवा लेया करन चिठी आँ पर वो केंदे सान के कीदे कीदे सामने अपने कार दा पेत ओ खोल दे फिरन कबीलदारी दे सो पढ़ दे उन देने उन असल विच ओ इस करके मोहन सिंग को चिठी लिखवान दे सान क्यूंकि मोहन सिंग जड़ा सी उना दा विश्वास पातर वान चुका सी त्यों हर एक दे अपने कारदे पढ़ देनी सी फोलना चौन दे कारन ऐसी क्यूंकि मोहन सिंग एक कार दी गाल दूसरे कार विच जाके नहीं सी दासता इस करके वो सारे दुख सो खुस्ते नाल चिठी दे विच सांजे कार लंदे सान केंदे सान मोहन सिंग ते तो कदि अशी कोई गाल लू आके नहीं रखी हर गाला अपने तीयां पुत्ता वांग ते ले नाल कार लंदे हैं मतलग क्यों अपने जिमिघ ल deze फोल लंदे हैं अपने देनल दूध सांजे कार लन नहीं अनलých ते इसे नाल अपने दूभ भी दोले ललुभ होड़ा होर कारने सी क्योंकि मौन सिंग उना दी हर गालनू बड़े गोह नाल ते बड़े तयानाल सुन्दा सी उना दा लाडनाल केहा मौन सेयां मैनू चंगा चंगा लाग्दा है जदो पिंड़ दे लोग उसनों प्यार नाल मोन से यां केंदे ता ए शबत सुन दे ही उदा मान जड़ा खुशी नाल पारचानदा सी ते उन्हों ए शबत वधिया लागदा सी मैं उन्हादे कार दी हर गल, हर कटना थोड ते लोड तों जानू सा इस तो इलावा कहाणी कार चड़ा सी उन्हादी हर गल, हर गल पापकी हर परिवार दी कोई ना कोई गल हुंदी है, कोई ना कोई कटना हुंदी है, कोई लोड अर्थात के कोई जुरूरत या थोड या कोई किसे चीज दी कम ही हुंदी है, उस गल नू पूरी तरह जानता सी लो दे धिमाग वे चौन दी ता फेर ये सोच दियां सोच दियां वो नीमी पालन दा पाप की अपना सिर्च चुकालन दा कि उथ ता कोदी सोच चली दां दी ते मैंनू शरम जे याद दी ते फेर उन्नू थोड़ा शरम ही आं दी अपने आपते अखीर दो लवज लिखन पि जवाब दे देंदा सा चिथी लिखनतों क्यों मैं उन्ना नू चिथी लिखनतों जवाब देंदा हां उन्न बटा ऐसी ये पढ़ लेया है दो पेज उन्न एक 52 ते 53 ते जड़े दोनों पेज बटा तुसी दुबारा रीड करने ने अपनी अपनी पुस्तक तों और चंगी ठीक वेटे वह विटे वह ना टीक है वैस